नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत है एग्जाम वॉरियर 2.0 में। आज हम फिर डिस्कस करने वाले हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम। दोस्तों, पहला है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि दोस्तों, यह योजना हमारे किसान भाइयों के लिए है, जो 24 फरवरी 2019 को नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से योजना का शुभारंभ किया। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का शुभारंभ उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले से 24 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा शुरू किया गया। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि भारत सरकार की एक योजना है। अगर पूछा जाए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि एक कैसी योजना है, तो यह एक भारत सरकार की भारत भारत सरकार की योजना है, जिसमें सभी किसान को न्यूनतम आय सहायता के रूप में प्रतिवर्ष छः हज़ार रुपये मिलेंगे। इसमें यह कहा जा रहा है कि प्रत्येक किसान को प्रत्येक किसान को प्रतिवर्ष कृषक के लिए छः हज़ार रुपये भारत सरकार के द्वारा सहायता प्रदान किया जाएगा। छः हज़ार प्रतिवर्ष तीन किस्तों में प्रत्येक पात्र किसान को भुगतान किया जाएगा। यह छः हज़ार रुपये तीन किस्तों में प्रत्येक किसान भाई को दिया जाएगा और यह तीन किस्तों में दिया जाएगा। प्रत्येक किस्त में दो हज़ार रुपये करके तीन किस्तों में दिया जाएगा। ऐसे करके छः हज़ार रुपये प्रत्येक किसान को प्रतिवर्ष दिया जाएगा। दूसरा है प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना यानी कि P M S Y M, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना। पाँच मार्च 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्रम योगी मानधन योजना P M S Y M scheme का गुजरात के वारास्ट्रल से शुभारंभ किया। अगर पूछा जाए प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना कहाँ से इसका शुभारंभ किया गया था, तो आप लोग बता सकते हैं यह योजना गुजरात के वारास्ट्रल से शुरू किया गया था। भारत सरकार ने वृद्धावस्था की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए असंगठित श्रमिकों के लिए पेंशन योजना शुरू किया गया। दोस्तों, अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि प्रधानमंत्री श्रम योगी योजना, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना यह एक कैसी योजना है तो आप लोग बता सकते हैं, यह एक पेंशन योजना है। और यह योजना वृद्धावस्था की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए असंगठित जितने भी हमारे श्रमिक भाई हैं उनके लिए यह योजना लाया गया है। पहले हम इसकी क्राइटेरिया देखते हैं, इसकी पात्रता मानदंड क्या है। दोस्तों, इस योजना में प्रवेश करने के लिए 18 वर्ष से 40 वर्ष के बीच का व्यक्ति ही इस योजना का लाभ उठा सकता है। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, इस योजना का लाभ 18 वर्ष से 40 वर्ष के बीच का व्यक्ति ही इस योजना का लाभ उठा सकता है, जिसकी मासिक आय पंद्रह हज़ार या उससे कम हो, जिसकी मासिक आय पंद्रह हज़ार रुपये या फिर कह सकते हैं उससे कम हो, उससे कम हो। न्यूनतम आश्वासन पेंशन प्रत्येक ग्राहक को 60 वर्ष की आयु प्राप्त करने के बाद न्यूनतम रुपये तीन हज़ार प्रति माह पेंशन प्राप्त होगी। दोस्तों, यह योजना 60 वर्ष की आयु प्राप्त करने के बाद प्रत्येक नागरिक को जो इसमें इनरोलमेंट कराया है उसको प्रति माह तीन हज़ार रुपये पेंशन के रूप में प्राप्त होगा। पारिवारिक पेंशन क्या है उसे देखते हैं। पेंशन की प्राप्ति के दौरान यदि वक्ता की मृत्यु हो जाती है, कह रहा है जो भी व्यक्ति इस योजना का लाभ उठा रहा है, अगर अकस्मात उसकी मृत्यु हो जाती है तो लाभार्थी का जीवन साथी लाभार्थी द्वारा प्राप्त पेंशन का 50 परसेंट पारिवारिक पेंशन के रूप में प्राप्त करने का हकदार होगा। पारिवारिक पेंशन केवल पति या पत्नी के लिए लागू है। दोस्तों, इसमें यह बताया जा रहा है कि अगर जो व्यक्ति इस योजना का लाभ ले रहा है, अगर उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसका जीवन साथी यानी कि उसकी पत्नी इस योजना का 50 परसेंट का हकदार होगी। तीसरा है प्रधानमंत्री लघु व्यापारी मानधन योजना। प्रधानमंत्री लघु व्यापारी मानधन योजना, यह योजना 22 जुलाई 2019 से लागू है। प्रधानमंत्री लघु व्यापारी मानधन योजना, यह योजना 22 जुलाई 2019 से लागू किया गया। व्यापारियों और स्वनियोजित व्यक्तियों के लिए राष्ट्रीय पेंशन योजना दुकानदारों, खुदरा व्यापारियों और स्वनियोजित व्यक्तियों के लिए एक पेंशन योजना है। दोस्तों, प्रधानमंत्री लघु व्यापारी मानधन योजना भी एक पेंशन एक पेंशन योजना है।
जिसमें जितने भी छोटे व्यापारी और दुकानदार, लघु व्यापारी हैं, उनके लिए यह योजना लाया गया है। व्यापारियों और स्वनियोजित लोगों के लिए जिनका वार्षिक कारोबार 1.5 यानी डेढ़ करोड़ रुपए से डेढ़ करोड़ रुपए है, सरकार ने साठ वर्ष की आयु प्राप्त करने के बाद प्रति माह तीन वर्ष की निश्चित राशि का वादा किया है। दोस्तों, जितने भी छोटे लघु उद्योग के व्यापारी हैं या फिर हम कह सकते हैं दुकानदार हैं, जिनकी इनकम, वार्षिक इनकम डेढ़ करोड़ रुपए है, सरकार ने साठ वर्ष की आयु प्राप्त करने के बाद उन्हें भी प्रति माह तीन हज़ार रुपये निश्चित राशि का वादा किया है। इसमें भी इनरोलमेंट यानी कि इसमें भी इनरोलमेंट कराने के लिए आयु जो है अठारह से चालीस वर्ष का, अठारह से चालीस वर्ष की आयु वर्ग के लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। जिसकी आयु या यूँ कह सकते हैं जिसकी आयु अठारह वर्ष से चालीस वर्ष के बीच में है या फिर कह सकते हैं अठारह वर्ष से चालीस वर्ष तक है, इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। इस योजना में तीन करोड़ से अधिक छोटे दुकानदारों और व्यापारियों को लाभ मिलेगा। यह योजना तीन करोड़ छोटे दुकानदारों और व्यापारियों का लाभ होगा। दोस्तों, प्रधानमंत्री लघु व्यापारी मानधन योजना यह एक छोटे व्यापारियों, दुकानदारों, स्वनियोजित व्यक्तियों के लिए यह एक पेंशन योजना है। चौथा, सुकन्या समृद्धि खाता योजना। सुकन्या समृद्धि खाता योजना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 22 जनवरी 2015 को हरियाणा के पानीपत से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत इस योजना की शुरुआत की गई थी। दोस्तों, सुकन्या समृद्धि खाता योजना का शुरुआत 22 जनवरी 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा हरियाणा के पानीपत से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत शुरू किया गया था। दस वर्ष की आयु प्राप्त करने तक एक बालिका के नाम से खाता खोला जाएगा। इस योजना के तहत अगर कोई जो बालिका दस वर्ष की हो गई है तो उसका एक खाता खोला जाएगा। बालिका के नाम से केवल एक खाता खोला जाएगा। जिस बालिका के नाम से इस योजना में इनरोलमेंट कराने जा रहे हैं उसके लिए एक खाता खोला जाएगा। यह खाता पोस्ट ऑफिस और अधिकृत बैंकों की शाखाओं में खोला जाएगा। यह सबसे मुख्य बात यह है कि यह खाता जो है पोस्ट ऑफिस और अधिकृत बैंकों की शाखाओं में खोला जाएगा। जिस बालिका के नाम से खाता खोला जाएगा उसका जन्म प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। दोस्तों, अगर जिस बालिका का खाता खोला जाएगा सुकन्या समृद्धि खाता योजना के तहत उसकी जन्म प्रमाण पत्र होना अति आवश्यक है।
तभी यह खाता खुल सकेगा, नहीं तो नहीं खुल पाएगा। खाता न्यूनतम 250 से, यानी कि खाता न्यूनतम 250 रुपये से खोला जा सकता है और उसके बाद सौ रुपये जमा किया जा सकता है। यह खाता 250 रुपये, यह खाता कम से कम 250 रुपये से खोला जाएगा और इसमें सौ रुपये जमा किया जा सकता है। अधिकतम पंद्रह, अधिकतम एक लाख पचास हज़ार वित्तीय वर्ष में जमा किया जा सकता है। इस योजना में अधिकतम एक लाख पचास हज़ार वित्तीय वर्ष में जमा किया जा सकता है। खाता को भारत में कहीं भी एक डाकघर बैंक से दूसरे में स्थानांतरित किया जाएगा। इसमें यह बताया जा रहा है कि यह खाता की डाकघर बैंक में खोला जा सकता है। खाता उच्च शिक्षा उद्देश्यों के लिए 18 वर्ष की आयु में 50 परसेंट निकासी की अनुमति देता है। यह योजना दोस्तों, खाता उच्च शिक्षा उद्देश्यों के लिए 18 वर्ष की आयु में 50 परसेंट निकासी की अनुमति देता है। अगर बालिका 18 वर्ष की हो गई है तो उसके शिक्षा के लिए 50 परसेंट निकासी किया जा सकता है, यानी 50 परसेंट इसमें से बैंक में से या चाहे डाकघर में से निकाला जा सकता है। खाता खोलने की तारीख से 21 साल की समय अवधि के बाद परिपक्वता तक पहुंचता है। खाता खोलने की तारीख से 21 साल की समय अवधि के बाद, 21 साल की समय के बाद परिपक्वता तक पहुंचता है, तब इसका लाभ पूरा का पूरा मिलेगा। दोस्तों, अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई है तो कृपया लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिए। धन्यवाद।